हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का आपके अपने channel triple C WiFi study पर। ट्रिपल सी अप्रैल एग्जाम के लिए आज का एक क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर आप सभी को मिलेंगे पूरे 30 प्रश्नों का एक लाइव क्लास, जो कि पिछले एग्जाम्स में काफ़ी बार पूछे गए प्रश्न हैं। तो ये पूरा का पूरा क्लास आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अच्छे से अगर आप पढ़ेंगे तो ये सभी क्वेश्चन आपको आसानी से याद हो जाएंगे, ठीक है। तो क्लास को पूरा आपको देखना है, ध्यानपूर्वक समझना है और पूरा क्लास आपको लास्ट तक करना है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। गुड इवनिंग टू ऑल। आप सभी साथी एक बार जो भी स्टूडेंट्स लाइव आ चुके हैं शेयर कर दो ताकि और भी स्टूडेंट्स क्लास को ज्वाइन कर सकें। तो सभी लोग जल्दी से एक बार शेयर कर दो, ठीक है। और आप सभी के लिए जैसा कि मैंने पहले भी बताया था कि एक पीडीएफ बना दिया गया है जिसमें 600 क्वेश्चन को रखा गया है और ये सभी क्वेश्चन टॉप क्वेश्चंस हैं। तो जिन बच्चों ने अभी तक अगर इनको बाय नहीं किया है तो आप लोग इसे परचेज कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पर इसमें आपको छः प्रैक्टिस सेट मिलेंगे। एक प्रैक्टिस सेट आपका 100 क्वेश्चन का होगा और साथ ही आपको लिब्रे ऑफिस शार्टकट की प्लस वेब ब्राउजर की शार्टकट की भी इसी में मिल जाएंगी। तो अगर अभी तक डाउनलोड नहीं किया है तो आप इसे अवश्य डाउनलोड करें, ट्रिपल सी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस क्लास की। सबसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। आपको बताना है आस्क एक वेब ब्राउजर है, सही या गलत में आपको जवाब करना है। क्या ये सही है या फिर गलत है? आस्क क्या है, एक वेब ब्राउजर है या फिर नहीं है? तो ये हो जाएगा फॉल्स, ऑप्शन बी आपका करेक्ट होगा, क्योंकि आस्क एक वेब ब्राउजर नहीं है, याद रखना है। आस्क एक सर्च इंजन है। क्या है? आस्क एक सर्च इंजन है, इसे आप नोट कर लें, ध्यान रखें, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका फॉल्स, ऑप्शन बी यहाँ पर आपका करेक्ट जवाब हो जाएगा, ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है, जवाब कर देना है आपको। सही सही क्या होगा? राउंड है ना, अब two four six point three four six comma two यानी कि दो सौ छियालीस दशमलव तीन चार छः कामा दो का रिजल्ट पूछा है, परिणाम पूछा है, क्या आएगा राउंड फार्मूले का। और फार्मूलों पर हमने एक ऐसा वीडियो बनाया था जिसमें आपको समझाया था कि बिना एक्सेल बिना कैल्क के कैसे इन फार्मूलों को आप सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि आपके एग्जाम में क्या होता है कि वहाँ पर आपको कैल्क या एक्सेल नहीं मिलेगा, सिर्फ आपको अपना क्वेश्चन देख करके ही उसका आंसर लाना पड़ेगा। तो हमने यही आपको बताया था कि कैसे आप केवल क्वेश्चन देख करके आंसर ला सकते हैं। उस वीडियो को अगर नहीं देखा है तो उसको भी आप देख लेना, लिंक डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां से उसको भी आप देख सकते हैं। पूरा वहां पर फार्मूले ही समझाए गए थे। फिलहाल आपको जल्दी से जवाब कर देना है, इसका आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर सेकेंड का। और सभी साथी शेयर करते जाओ फटाफट, जो भी बच्चे आ रहे हैं सभी लोग फटाफट से शेयर करते जाओ ताकि और भी स्टूडेंट्स आ जाएं। और लाइक सभी लोग कर दो भाई, आते ही आप सभी लोग लाइक कर दो क्लास को, क्योंकि बहुत बेस्ट क्लास होने वाला है आप सभी के लिए और सभी क्वेश्चन आपको टॉप क्वेश्चंस मिलने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। राउंड फार्मूला करता क्या है, देखिए यहाँ पर कहा गया है, देखो कॉमा के बाद यहाँ पे टू दिखा है, है ना, और जब कामा के बाद जितना भी अंक यहाँ पे दिया होगा, जैसे यहाँ पे क्या दिया है, टू दिया है कामा के बाद, ठीक है, तो आपको करना क्या है, दशमलव के बाद दो ही अंक रखने हैं, केवल आपको तीन और चार रखने हैं। लेकिन इसका एक नियम ये होता है कि जैसे यहाँ पे छः मुझे रखने नहीं है, है ना, ये छः जो है यहाँ से रिमूव हो रहे हैं और ये छः रिमूव हो रहे हैं, तो अगर यहाँ पर जो संख्या रिमूव आपकी हो रही है, यहाँ से जा रही है, उसको आप हटा रहे हैं, अगर वो संख्या पाँच या पाँच से ज़्यादा यानी कि फाइव या फाइव से ज़्यादा है, तो क्या करते हैं, उसकी अगली संख्या में जो शेष संख्या बची है ना, उस संख्या में आप एक बढ़ा देते हैं। कब बढ़ा देते हैं, जब जो संख्या हमारी जा रही है वो पाँच है या पाँच से ज़्यादा है। अगर पाँच से कम है तो फिर नहीं बढ़ाएंगे, यही उतार देंगे, तीन और चार को उतार देंगे। लेकिन हमें करना क्या है, क्योंकि हमारा यहाँ पे सिक्स है जो कि यहाँ से रिमूव हो रहा है, जो कि पाँच से ज़्यादा है, तो हम क्या करेंगे, तीन और चार के स्थान पर एक बढ़ा करके पाँच लिख देंगे। सो हमारा जो आंसर होगा वो ये हो जाएगा दो सौ छियालीस दशमलव तीन पाँच, है ना, क्योंकि सिक्स रिमूव हुआ जो कि फाइव से ज़्यादा था। अगर सिक्स के स्थान पर चार होता तो क्या होता, तो हमारा आंसर पहला वाला हो जाता, थ्री फोर हो जाता, क्योंकि चार जब होता तो उसमें ना घटाते ना बढ़ाते। केवल जब हम बढ़ाएंगे जब हमारा जो संख्या रिमूव हो रही है वो पाँच या पाँच से ज़्यादा हो, ठीक है। तो ऐसे करके बहुत सारे फार्मूले हैं जिनको हमने डिटेल में बताया है, उस वीडियो को अगर आप देखेंगे तो आपको सभी पता चल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड का जवाब कर देना है, उमंग ऐप किस मिनिस्ट्री से लॉन्च किया गया? वित्त मंत्रालय से, शिक्षा मंत्रालय से, इलेक्ट्रॉनिक एंड आईटी मंत्रालय से, या फिर नन ऑफ दिस. क्या होगा आपका right answer question number third का? सही सही बताना है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में कोशिश करना है, तीस में तीस करेक्ट आंसर करें आप, मेहनत से सोचें समझें उसके बाद जवाब करेंगे तो कोशिश रहेगी कि आपका जो आंसर होगा वो आ, सही होगा, है ना। और आपको कोशिश करनी है राइट आंसर देने की, थोड़ा सा आपको माइंड लगाना है और फिर जवाब आपको करना है। फिर आपको चेक करना है कि हमने कितने क्वेश्चन सही किए हैं आज के इस क्लास में, तो सही जवाब आपको करना है। यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन सी हो जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक एंड आईटी मंत्रालय, ठीक है। उमंग ऐप का फुल फॉर्म क्या होता है, कमेंट बॉक्स में एक बार टाइप करें सभी साथी, उमंग ऐप का फुल फॉर्म क्या होता है। और कई बार आपसे पूछा है कि उमंग ऐप में ए का मतलब क्या होता है, उमंग ऐप में एन का मतलब क्या होता है, ऐसे भी कई बार फुल फॉर्म को पूछा गया है। तो इसका मतलब क्या होता है, unified mobile application for new age governance, unified mobile application for new age governance होता है इसका पूरा नाम, इसे आप ध्यान रखें, ठीक है।
और अगला क्वेश्चन पूछा है एसएमटीपी का उपयोग किया जाता है, बताइए एसएमटीपी का उपयोग किया जाता है कब किया जाता है? मेल भेजने के लिए, मेल डाउनलोड करने के लिए, एक्सेस समय के लिए, या फिर इनमें से कोई नहीं। ठीक है, एसएमटीपी का फुल फॉर्म क्या होता है ध्यान रखना है, सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। याद रहे आपको, सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल होता है एसएमटीपी का पूरा नाम। उपयोग क्या होता है ये आपको बताना है क्वेश्चन नंबर फोर में। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन राइट हो जाएगा मेल भेजने के लिए, ध्यान रखना है ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा मेल भेजने के लिए। अगला क्वेश्चन आ चुका है आपके स्क्रीन पर और आपसे पूछा है यू आई डी I किससे जुड़ा है। काफ़ी सिंपल सा प्रश्न है वैसे, यू आई डी ए आई किससे संबंधित है, किससे जुड़ा हुआ है? पैन कार्ड से जुड़ा हुआ है, आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है, यूपीआई से जुड़ा हुआ है, या फिर ऑल ऑफ these, सभी सही है। आपका आंसर क्या होगा? तो आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है ना, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा आधार कार्ड। यू आई डी I किससे जुड़ा हुआ है? आधार कार्ड से जुड़ा हुआ है। और कई बार पूछा जाता है कि आधार कार्ड किसके द्वारा जारी किया गया है, तो ये क्वेश्चन भी ध्यान रखना है, आधार कार्ड किसके द्वारा जारी किया गया है, तो यू आई डी ए आई के द्वारा जारी किया गया है। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? Unique identification authority of India, unique identification authority of India. ठीक है, ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आधार कार्ड का संबंध यू आई डी I से है, यू आई डी I का संबंध आधार कार्ड से है। आधार कार्ड को किसने लॉन्च किया, ठीक है, या किसके द्वारा जारी किया गया, तो आधार कार्ड को यू आई डी A I के द्वारा जारी किया गया, जिसका मतलब होता है unique identification authority of India, भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण। ओके, तो बी ऑप्शन यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, ब्राउजर में नई टैब खोलने की शार्टकट की। काफ़ी बार पूछा गया है और ये कल के क्लास में भी था शायद, तो आपको जल्दी से आंसर कर देना है। ब्राउजर में एक नई टैब खोलने की शार्टकट की क्या होती है, जल्दी से जवाब बताना है कमेंट बॉक्स में। ऑप्शन बी हो जाएगा कंट्रोल टी। कंट्रोल टी के साथ ब्राउजर में एक नई टैब ओपन कर सकते हैं। ठीक है, तो आपका यहाँ पर बी ऑप्शन राइट है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन में आपको बताना है एफ एस एफ का फुल फॉर्म। याद रखना है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में पूछा जाता है कई बार, तो आप लोग इसे आप ध्यान रखें। ठीक है, आपको बताना है एफ एस एफ का पूरा नाम क्या होता है, free system foundation, free software foundation, free service fund या नन ऑफ these.
चलो भाई सभी लोग शेयर करो जल्दी से, जो भी बच्चे लाइव देख रहे हैं सभी साथी एक बार शेयर कर दो, और लाइक नहीं किया है तो सभी लोग जल्दी से लाइक कर दो एक बार, सभी साथी लाइक कर दो, शेयर कर दो। और उसके बाद क्लास आप सभी लोग देखते रहो। क्लास आपको डेली मिलती है शाम को आठ तीस पर। यहाँ पर आपका सही जवाब क्या हो जाएगा? क्वेश्चन नंबर सेवन का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ध्यान रखना है फ्री सॉफ्टवेयर फाउंडेशन, याद रहेगा आपको, free software foundation F S F का पूरा नाम होता है, याद रखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है क्वेश्चन नंबर एट, और यहाँ पर पूछा है ईमेल और फैक्स एक समान है। आपको बताना है ईमेल और फैक्स एक समान है, क्या होगा इसका राइट आंसर? यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन बी आपका, ये हो जाएगा फॉल्स, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट जवाब हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है इंस्टाग्राम किससे संबंधित है? क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको बताना है इंस्टाग्राम किससे संबंधित है। लॉजिक लगाएंगे, आंसर पता चलेगा आपको। फेसबुक से है, गूगल से है, माइक्रोसॉफ्ट से है या यूट्यूब से है। अब बताइए जवाब आपका क्या होगा। इंस्टाग्राम का संबंध किससे? इंस्टाग्राम एक प्रकार का सोशल साइट है, है ना, और फेसबुक भी हमारा क्या है, सोशल साइट है। तो इंस्टाग्राम का संबंध है फेसबुक से, ठीक है। इंस्टाग्राम का संबंध किससे है? फेसबुक से है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर भी आप फोटो शेयर कर सकते हैं और यहाँ पर भी आप फोटो शेयर कर सकते हैं, है ना। तो आपस में दोनों का संबंध है कहीं ना कहीं, पहला ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा है आपसे क्वेश्चन नंबर टेन में, इक्वल Ceiling 97,7 का परिणाम क्या होगा? बताना है आपको इसका रिजल्ट क्या होगा। सही सही जवाब करना है कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर टेन का Ceiling क्या करेगा, 97 से ऊपर वो संख्या ढूंढनी है जो सात से डिवाइड हो जाए, है ना। तो ऐसी वो संख्या कौन सी होगी हमारी, 98 होगी। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। Ceiling क्या करता है, जो वैल्यू यहाँ पर दी होती है फर्स्ट, जैसे 97 दिया है, इससे ऊपर की तरफ हमें वो संख्या ढूंढनी पड़ती है, पहली वो संख्या मिलनी चाहिए आपको जो कि अगली वाली संख्या जो यहाँ पे दी है उससे डिवाइड हो जाए पूरी तरह से। तो 97 के बाद 98 वो संख्या है जो सात से डिवाइड हो जाएगी, याद रखना है। और इसी में एक पूछा जाता है Floor. Floor जब आता है तो याद रखना है उसमें करना क्या होता है, जैसे 97 दिया है और यहाँ पर Floor दिया होता है तो 97 से नीचे की संख्या ढूंढनी है जो कि आपकी अगली संख्या यानी कि जो यहाँ पर दी है, जैसा 7 दिया हुआ है, इससे पूरी तरह विभाजित हो जाए, है ना। और इन दोनों फार्मूलों को भी डिस्कस किया है हमने उस क्लास में, जो भी हमने आपको बताया था कि फार्मूलों की एक क्लास मैंने दी थी, इसमें सारे फार्मूले आपको समझाए थे और उसका लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, जहां से उसे चेक कर सकते हैं।
चलिए अब क्वेश्चन नंबर इलेवन का आंसर बताना है, एस एम टी पी किससे संबंधित है? एस एम टी पी किससे संबंधित है? एस एम टी पी का मतलब क्या होता है? सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अब ईमेल से संबंधित है, फेसबुक से है, फेसबुक से है, मैसेंजर से है, सर्च इंजन से है, किससे है? तो सिंपल सी बात है, ईमेल से संबंधित है, है ना। एस एम टी पी का मतलब है यानी कि सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, एक प्रकार का प्रोटोकॉल है जो कि ईमेल से संबंधित है। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपको बता रहा है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पूछा है, बिल्डिंग या कैंपस में यूज करने वाला नेटवर्क कौन सा है? वैन, मैन, लैन या नन ऑफ दीज. तो बिल्डिंग या कैंपस में यूज करने वाला नेटवर्क आपसे पूछा है कौन सा है। यहाँ पर हो जाएगा सी ऑप्शन करेक्ट आपका, लैन, जिसका मतलब होता है लोकल एरिया नेटवर्क। क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क होता है। मैन का क्या होता है? मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, और बैन का क्या होता है? वाइड एरिया नेटवर्क, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन का आंसर बताना है आपको। यहाँ पर आपसे पूछा है आईओटी में टी का क्या मतलब होता है। आईओटी में टी का मतलब आपसे पूछा है, यानी कि टी का फुल फॉर्म आपसे पूछा है। <clears throat> ओके, जवाब करना है क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, सही जवाब क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर हो जाएगा सी ऑप्शन थिंग, ठीक है। अब देखिए आईओटी का मतलब क्या होता है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स। क्या होता है? इंटरनेट ऑफ थिंग्स। तो टी फॉर हो जाएगा थिंग्स, अगर आपसे ओ पूछते हैं तो ऑफ, और I internet, internet of things हो जाएगा इसका पूरा नाम, ध्यान रखना है। तो सी यहाँ पर आपका राइट आंसर है थिंग्स। चलिए क्वेश्चन नंबर अगला आंसर करना है आपको, इंस्टाग्राम पर कितनी देर का वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड किया जा सकता है? आप इंस्टाग्राम पर कितनी देर का वीडियो रिकॉर्ड करके अपलोड कर सकते हैं? क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जवाब कर देना है आपको। तो सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर पहला ऑप्शन करेक्ट, साठ सेकेंड का, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा साठ सेकेंड। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आपकी स्क्रीन पर पूछा है, यहाँ पर आपको बताना है पी आर ए का पूरा नाम, और यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर होगा option C primary rate access. P R A का मतलब क्या होता है? प्राइमरी रेट एक्सेस हो जाएगा आपका सही जवाब।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, आपको बताना है लिब्रे ऑफिस राइटर में कस्टम पेज स्टाइल बना सकते हैं, ट्रू एंड फॉल्स है। क्या आप कस्टम पेज स्टाइल बना सकते हैं लिब्रे ऑफिस राइटर में, है ना? तो आपको जवाब करना है 16 का क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट है, आप बना सकते हैं। तो पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका राइट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन आपको बताना है ई कॉमर्स का प्रयोग व्यवसाय के लिए किया जा सकता है, व्यवसाय के लिए किया जाता है, ई कॉमर्स का इस्तेमाल व्यवसाय के लिए होता है। बताइए ई कॉमर्स का मतलब क्या होता है? इलेक्ट्रॉनिक कॉमर्स का प्रयोग व्यवसाय के लिए होता है, तो बिल्कुल सही जवाब पहला ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको बताना है नैसकॉम का पूर्ण रूप क्या होता है, भी काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखना है। फुल फॉर्म आपको बताना है नैसकॉम का क्या होता है। यहाँ पर सही जवाब सी ऑप्शन हो जाएगा, national association of software and service computer, ध्यान रखना है सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा क्वेश्चन नंबर 18 का। अगला क्वेश्चन आपको बताना है क्यूआर कोड में अधिकतम डिजिट होते हैं। अब क्यूआर कोड की अगर बात करें तो अधिकतम डिजिट कितने होते हैं और इसका फुल फॉर्म भी आपको कमेंट कर देना है। सही जवाब क्या हो जाएगा, इसका पूरा नाम, क्यूआर का मतलब क्या होता है ये भी आपको बता देना है और अधिकतम इसमें कितने डिजिट होते हैं ये आपको बताना है। तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा सात हज़ार नवासी मैक्सिमम डिजिट की संख्या होती है, ठीक है। और क्यूआर का मतलब होता है quick response, quick response code होता है, है ना, तो ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है सी टू सी का पूर्ण अर्थ कस्टमर टू कस्टमर है, बताइए सही है या गलत? कस्टमर टू कस्टमर या फिर कंज्यूमर टू कंज्यूमर भी कई बार आपको मिलेगा, ध्यान रखना है जो भी आपका ऑप्शन में दिया हो। यहाँ पर आपको ट्रू एंड फॉल्स में बताना है जो कि बिल्कुल करेक्ट है, पहला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। और अगला क्वेश्चन आपको बताना है लिब्रे ऑफिस में वर्ड प्रोसेसर सॉफ्टवेयर का नाम है। वेरी गुड, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। पूछा है लिब्रे ऑफिस में वर्ड प्रोसेसर किसे कहते हैं? Calc, Impress, Writer, all of these. बताइए। लिब्रे ऑफिस की कई क्लासें हमने आप लोगों को कराई हैं, उसमें सब कुछ समझा रखा है, वर्ड प्रोसेसर क्या होता है, स्प्रेडशीट क्या होता है और इम्प्रेस क्या होता है, ठीक है। तो लिब्रे ऑफिस में अगर वर्ड प्रोसेसर की बात करें तो कौन सा सॉफ्टवेयर होगा इसमें से? तो होगा राइटर, ऑप्शन सी। ध्यान रखना है राइटर क्या है, एक प्रकार का वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है। इम्प्रेस क्या है, आपका प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है। कैल्क क्या है, आपका एक प्रकार का स्प्रेडशीट प्रोग्राम है, जैसे कि एक्सेल है। इम्प्रेस क्या है, एक आपका प्रेजेंटेशन प्रोग्राम है, जैसे कि आपका पावर पॉइंट है। राइटर क्या है, एक वर्ड प्रोसेसर प्रोग्राम है, जैसे कि आपका एम एस वर्ड है, है ना। तो वर्ड के समान ये काम करता है, इसे भी आप ध्यान रखें क्योंकि आपके सिलेबस में कैल्क, इम्प्रेस और राइटर को रखा गया है, जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बहुत सारे प्रश्न यहाँ से आपसे पूछे जाएंगे।
अगला क्वेश्चन पूछा है, डिलीट मेल को आप पुनः प्राप्त कर सकते हो। डिलीट मेल को आप पुनः प्राप्त कर सकते हो, फिर ऑप्शन दिया है trash folder, spam folder, outbox folder या नन ऑफ these. इसका मतलब हुआ कि अगर आपने मेल को डिलीट कर दिया है तो आप उसे फिर किस फोल्डर से वापस ला सकते हो, किस फोल्डर से आप पुनः उसे प्राप्त कर सकते हो, ट्रैश फोल्डर से, स्पैम से, आउटबॉक्स से, आउटबॉक्स से या फिर नन ऑफ these. तो ऑप्शन पहला हो जाएगा ट्रैश फोल्डर से, ठीक है। अब अगर आपसे ये कहें कि डिलीट किया हुआ मेल कहाँ जाता है, तो ट्रैश फोल्डर में जाता है। तो बस सिंपल सा बात है, कई बार हमने हर बार लगभग हम ये बात बोलते हैं कि क्वेश्चन को पढ़ो, उसको समझो और उस क्वेश्चन को फिर कैसे भी पूछा जाए आपसे, आप उसका जवाब कर पाओ। केवल रटना नहीं है, केवल समझना है, है ना। क्योंकि रटने पर क्या होगा, सेम क्वेश्चन अगर आपको देखेगा जो हमने पढ़ाया है तभी आप उसका आंसर करेंगे, नहीं तो कहेंगे सर आपने पढ़ाया वो आया ही नहीं है। और अधिकांश बच्चे जो ये बोलते हैं कि सर आपने जो पढ़ाया वो आया ही नहीं है, इसका मतलब है उन्होंने रटने की कोशिश की और दो चार क्लास किए और फिर वो क्लास, क्योंकि भाई जो एग्जाम होता है उसमें ऐसा ज़रूरी थोड़ी होता है कि जो एक क्लास हमने आपको पढ़ाई है वो उस क्लास से सभी क्वेश्चन आ जाएंगे, है ना। भाई अगर आपने उस क्लास से अगर दो चार क्वेश्चन भी आ जाते हैं तो बहुत बड़ी बात हो गई, ये आप मान के चलिए, क्योंकि एग्जाम होता है, एग्जाम में बहुत मेहनत करना पड़ता है, पूरा आपका बुक होता है उसको पढ़ना पड़ता है, पूरा सिलेबस कंप्लीट करना पड़ता है और फिर आप आपका एग्जाम होता है, तब आप अपना एग्जाम को क्वालिफाई करते हैं। लेकिन अगर किसी ने एक क्लास कर लिया, दो क्लास कर लिया और फिर वो चाहे कि इसी क्लास से सारे क्वेश्चन आ जाएं तो ये पॉसिबल नहीं होता है। तो ये थोड़ा सा हमको समझना भी पड़ता है कि जो हमने पढ़ाया है क्वेश्चन, हो सकता है क्वेश्चन वही रहे, उसका जो है लैंग्वेज बदल जाए, चेंज कर दें और किसी और तरीके से पूछ लें। यहाँ पर है डिलीट मेल को आप पुनः प्राप्त कर सकते हैं ट्रैश फोल्डर से, तो आप ये बात समझ गए, आप कैसे भी आपसे कोई पूछे आप इसका जवाब कर पाएंगे, है ना। तो इन चीज़ों को थोड़ा सा समझना पड़ता है बच्चों को, और वो आसानी से अपना, और ऐसे जो करते हैं वही बच्चे फिर कमेंट करते हैं कि सर हमारा ए ग्रेड आया, हमारा बी ग्रेड आया, हमारा सी ग्रेड आया, है ना। तो बस थोड़ा सा आपको अपने हिसाब से पढ़ना है। अगर आपने मेहनत करके पढ़ाई की है तो फिर कोई भी आपको पीछे नहीं कर सकता, आप अच्छी ग्रेड में पास हो सकते हैं। अब आपको बताना है फेसबुक पर एक बार कितनी फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका सी ऑप्शन हो जाएगा थ्री थर्टी, ठीक है, तीस। फेसबुक पर एक बार में कितनी फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं, तो यहाँ पर करेक्ट जवाब है थर्टी, ऑप्शन नंबर सी। और अगला क्वेश्चन आपको बताना है, सबसे छोटा कंप्यूटर है, सबसे छोटा कंप्यूटर है कौन सा? माइक्रो है, मिनी है, सुपर, नन ऑफ these. पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा माइक्रो कंप्यूटर। सबसे छोटा कंप्यूटर कौन सा है? माइक्रो है। उससे बड़ा कौन सा है? मिनी है। उससे बड़ा कौन सा है? मेन फ्रेम कंप्यूटर है। कौन सा है? मेन फ्रेम कंप्यूटर है। और उससे बड़ा फिर सुपर कंप्यूटर है। यहाँ पर एक ऑप्शन में दिया नहीं गया है मेन फ्रेम कंप्यूटर, ठीक है। Micro, mini, main frame, super, सबसे छोटा माइक्रो कंप्यूटर, जो कि पहला ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा।
याद रहे आपको अगला क्वेश्चन पूछा है एम पी थ्री क्या है? अब आपको बताना है एम पी थ्री क्या होगा। माउस, प्रिंटर, साउंड फॉर्मेट या मोबाइल फ़ोन। 25 का जवाब करना है। यहाँ पर सी ऑप्शन हो जाएगा। एम पी थ्री क्या होगा? साउंड फॉर्मेट है, है ना, साउंड फॉर्मेट है। ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है बीसीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? बताइए बीसीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? Blind carbon colour, blind, blind carbon copy, black carbon copy या नन ऑफ दीज. इसका मतलब क्या होता है? ब्लाइंड कार्बन कॉपी, ठीक है, ऑप्शन आपका बी हो जाएगा, ब्लाइंड कार्बन कॉपी। ध्यान रखना है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ब्लाइंड कार्बन कॉपी होता है बीसीसी का मतलब, ठीक है, या बीसीसी का फुल फॉर्म। और अगर आपसे पूछा जाए कि सीसी का मतलब क्या होता है, तो सीसी का मतलब क्या होगा? कार्बन कॉपी होता है, ठीक है, ऑप्शन यहाँ पर आपका बी करेक्ट है। अगला क्वेश्चन आपको बताना है यूपीआई किसके द्वारा विकसित किया गया? बताइए यूपीआई किसके द्वारा विकसित किया गया? यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस होता है। फुल फॉर्म क्या होता है? यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस, याद रखना है। 27 का सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन पहला हो जाएगा एनपीसीआई के द्वारा, जिसका मतलब होता है national payments corporation of India. क्या होता है? National payments corporation of India, NPCI का मतलब होता है, याद रखना है। 28 का जवाब बताना है लिब्रे ऑफिस राइटर में प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट की क्या होती है, और ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राइटर से बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। तो लिब्रे ऑफिस राइटर में प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट की आपको बतानी है। Control shift P, control shift B, control shift O या ऑल ऑफ दीज. तो अगर प्रिंट प्रीव्यू की बात करें तो ऑप्शन सी हो जाएगा यहाँ पर, कंट्रोल शिफ्ट और ओ। कंट्रोल शिफ्ट ओ होता है लिब्रे ऑफिस में प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट की। अब यहाँ पर राइटर दिया है तो राइटर में भी ठीक है, अगर यहाँ पर आपका कैल्क या इंप्रेस दिया होता तो उसमें भी ठीक है। यानी कि लिब्रे ऑफिस में चाहे राइटर हो, कैल्क हो, इंप्रेस हो, सभी में प्रिंट प्रीव्यू की शॉर्टकट की क्या होती है? कंट्रोल शिफ्ट ओ होती है। इसको भी आप जान लें, है ना। फिर राइटर आए तो आप करें, फिर अगर कैल्क पूछा जाए तो फिर आप सोचें कि कौन सा होगा, तो कैल्क में भी यही होगा, इंप्रेस में भी यही होगा और राइटर में भी यही होता है, कंट्रोल शिफ्ट ओ, ठीक है। अब बताना है 29 का राइट आंसर। अमेजॉन क्या है? Social site, commercial site, messenger, none of these. जल्दी से आप लोग अपना जवाब भेजो, क्या होगा इसका सही जवाब। तो ऑप्शन बी हो जाएगा, एक कॉमर्शियल साइट है, है ना, अमेजॉन एक प्रकार की कॉमर्शियल साइट है। चलो अब अगला क्वेश्चन आपको बताना है आई ई का फुल फॉर्म। आई ई का फुल फॉर्म आपको बताना है, क्या होगा इसका पूरा नाम।
आई का मतलब होता है इंटरनेट एक्सप्लोरर। क्या होता है? इंटरनेट एक्सप्लोरर क्या है? एक प्रकार का वेब ब्राउजर है, एक वेब ब्राउजर प्रोग्राम है, माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा डेवलप किया गया एक वेब ब्राउजर प्रोग्राम है। कौन सा? इंटरनेट एक्सप्लोरर। इसे आप याद रखें। आज की क्लास बस यहीं तक। उम्मीद करता हूँ क्लास सभी को पसंद आई होगी। क्लास अच्छी लगी हो उसे लाइक शेयर अवश्य करें और जो भी साथी चैनल पर नए हो आप लोग चैनल को subscribe करें, साथ में बेल आइकन भी ऑन कर लें, ठीक है। और आप सभी लोग मुझे कमेंट करके भी बताएं कि आज आपने कितना स्कोर प्राप्त किया हुआ है, है ना। तो जो भी आपको स्कोर मिला है आप कमेंट करके भी बताएं और आप पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप इसी प्रकार के क्वेश्चन चाहते हैं तो इसमें ऐसे ही आपको 600 क्वेश्चन मिलेंगे, तो उसका पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। Okay, thanks for watching, thank you, good night to all.